हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। आप देख रहे हैं Swarnim Biology Classes और मैं Shubham Tiwari. काफ़ी दिन बाद ये video आ रही है और ये video इसलिए बना रहे हैं क्योंकि एक क्वेश्चन लोगों का कई बार निकल के आया कि government teacher kaise बना जाए। तो government teacher बनने में भी ये देखा जाता है आप किस लेवल का teacher बनना चाहते हैं, आपकी रुचि कहाँ तक है। तो हम एक एक करके हर जो है ग्रेड के बारे में, लेवल के बारे में आपको बता देते हैं कि शुरू से लेके प्राइमरी से लेके पीजी तक के teachers कैसे बन सकते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं primary teacher से। Primary teacher बनने के लिए आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा, आपके पास बीए, बीएससी, बीकॉम जैसी डिग्रीज होनी चाहिए और उसके बाद आप आ, कोई स्टेट टेट, सी टेट और फिर super tet अभी रिसेंटली जो है एक दो साल पहले हुआ है, वो जो है करना पड़ेगा। अगर आप ये कर लेते हैं तो आप प्राइमरी के teacher बन सकते हैं जब भी वैकेंसीज आएंगी। हाँ, साथ ही साथ आपके पास डीएलएड या जिसे बीटीसी भी कहा जाता था और बीएड में से कुछ एक होना चाहिए। इसके बाद आते हैं अपर प्राइमरी या जिसे junior teacher भी बोलते हैं। उसमें आप प्राइमरी में वन टू फाइव आप teacher बनेंगे, क्लास वन टू फाइव, जबकि जूनियर में आप सिक्स टू एट teacher बनेंगे। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है, डिग्रीज वगैरह सब सेम है दोनों के लिए, बस फॉर्म अलग-अलग निकलते हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आते हैं टीजीटी और पीजीटी पे। टीजीटी मतलब ट्रेंड ग्रेजुएट teacher और पीजीटी यानी पोस्ट ग्रेजुएट teacher. जो टीजीटी teacher होता है वो केवल क्लास टेंथ तक, नाइन्थ टेंथ तक पढ़ा सकता है, जबकि पीजीटी teacher इंटरमीडिएट तक, इलेवन ट्वेल्थ तक पढ़ा सकता है। टीजीटी होने के लिए अगर हम स्पेशली यूपी की बात करें तो टीजीटी होने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन के बाद बीएड होना नेसेसरी है। और अभी 2016 तक जो है इंटरव्यू था, लेकिन उसके बाद के जो फॉर्म आए हैं उसमें इंटरव्यू टीजीटी से हटा दिया गया है, जबकि पीजीटी में अभी भी इंटरव्यू कंटिन्यू है और आगे भी रहेगा। तो पीजीटी में पीजी की डिग्री होनी चाहिए। अभी तक यूपी में बीएड नेसेसरी नहीं किया गया है, यानी अगर आप पीजी हैं और बीएड नहीं भी हैं तब भी आप जो है पीजीटी दे सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं कि अगर आप डिग्री कॉलेज के teacher बनना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा। डिग्री कॉलेज teacher बनने के लिए आपको पीजी होना सबसे अनिवार्य है। उसके बाद आपके पास net और phd होना चाहिए। तो net के लिए अगर आप आर्ट्स या ह्यूमैनिटीज़ के हैं तो आपको यूजीसी का net देना होगा। You, UGC उसके लिए जो है संस्था है जो net का एग्ज़ाम करवाती है, जबकि साइंस बैकग्राउंड के लोगों के लिए जो है सीएसआईआर करवाती है। तो net का एग्ज़ाम पास करिए, उसी में अगर अच्छा मार्क होगा तो जेआरएफ भी हो जाएगा और उसके बाद phd. फिर अगर वैकेंसीज आती हैं डिग्री कॉलेज में तो आप जो है उसको फिलअप करिए, एग्ज़ाम दीजिए और आप क्वालिफाई हो जाते हैं तो assistant professor बन सकते हैं। प्रोफेसर में भी assistant professor, एसोसिएट professor और प्रोफेसर होता है। जहाँ तक हमारी नॉलेज है इन तीनों में एक छोटा सा माइन्यूट सा डिफरेंस जो हमें समझ आता है, जब आप एज अ professor सेलेक्ट होते हैं तब चूँकि एक्सपीरियंस नहीं होता आपके पास तो उसे assistant professor कहा जाता है। फिर कुछ सालों का एक्सपीरियंस होने के बाद आपको एसोसिएट प्रोफेसर कहा जाता है। और जब आप सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड पर्सन हो जाते हैं अपने सब्जेक्ट के, तब आप प्रोफेसर कहे जाते हैं। यहाँ तक कि जो मेडिकल साइंस है उसमें भी जो सीनियर डॉक्टर्स हैं उनको भी प्रोफेसर ही कहा जाता है, क्योंकि वो अपने जीनियर जूनियर्स को सिखाते हैं। तो इस तरीके से प्राइमरी से लेकर के डिग्री कॉलेज के government teacher आप कैसे बन सकते हैं वो हमने आपको बताया। अगर आपका इसके बाद भी कोई क्वेश्चन रह जाता है, क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट करिएगा, हम आंसर ज़रूर करेंगे। जहाँ तक हमारी नॉलेज होगी हम आपको सेटिस्फाई करेंगे। तो इसी तरह चैनल के साथ बने रहिए, लोगों को भी दिखाते रहिए, आप भी देखते रहिए। तब तक के लिए be different, be unique, be yourself. Thank you.